नमस्कार दोस्तों, Nilam Garden Tips में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि मैं प्लांट जो लाई हूँ ये बोगनवेलिया का है और ये बहुत सुंदर ही फ्लावरिंग करता है और देखने में भी बहुत ज़्यादा आकर्षित लगता है। तो इसका बहुत सा कलर होता है, बहुत सा वैरायटी भी होता है। तो इसमें आप कोई भी कलर चूज कर सकते हैं, बहुत सुंदर फ्लावरिंग होता है। आप इसको जहाँ तहाँ देखिएगा कि रोड के किनारे भी इसमें बहुत ज़्यादा लगा हुआ रहता है और ये बहुत हार्डली प्लांट होती है, कोई इसका उतना केयर नहीं रहता है, बिना केयर के ही ये आराम से आपको फूल देते रहेगी। तो दोस्तों अगर ज़मीन में है तो कोई दिक्कत नहीं होता है, बट गमला में अगर रहता है तो सीमित मिट्टी रहती है, सीमेंट सारा चीज़ रहता है, तो सीमित रहने के कारण इसमें थोड़ा सा केयर करना पड़ता है। तो अगर बोगनविलिया आप लगाए हैं, फूल नहीं आ रहा है या आपको नहीं बन रहा है, ग्रोथ नहीं हो रही है या आपका ब्रांच नहीं आ रही है, तो ये सब का कारण बताऊंगी कि इसमें आज कौन सा खाद डालूंगी, इसको भी मैं दिखाऊंगी कि इसको ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए हमें इसे क्या करनी चाहिए। तो दोस्तों अगर वीडियो पर नया है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों जैसे देख रहे हैं यहाँ के पिंक कलर का हर इस, इसका कितना सुंदर यहाँ फ्लावरिंग है और इस तरह से दो कलर में, एक वाइट है, ये पिंक है, वाइट नहीं हल्का क्रीम है दोस्तों। तो सबसे पहला कारण होता है आपको कि अगर फूल नहीं आ रहा है तो इसका कारण होता है, जैसे देखिए ये सबसे पहला कारण होता है कि अगर बोगनवेलिया फूल नहीं दे रही है तो इसका सबसे पहला प्रॉपर धूप चाहिए। इसको धूप इतना चाहिए, जैसे दरअसल समझ लेते लोग कि दो चार घंटा को इसको धूप दे दिए तो ये बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा। नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं होता है। इसका ज़्यादा बहुत ज़्यादा इसको धूप चाहिए, प्रॉपर धूप चाहिए। तो धूप भी इसको सात आठ घंटा के या पूरा दिन का इसको धूप ज़्यादा लगेगा तो ये अपना न्यूट्रिशन बना लेगा और अपना आपको बहुत अच्छा अच्छा ये फूल देते रहेगा। तो धूप में रखने से काफ़ी इसका बहुत ज़्यादा फूल आता है और इसको एक दो घंटा का धूप इससे कोई मायने नहीं रखता है। तो पूरी धूप नहीं मिलने के कारण ही ज़्यादा इसको फ्लावरिंग रोक देता है, कुछ इसमें नहीं होता है। तो दोस्तों ऐसा नहीं करें, अगर बोगनवेलिया लगाए हैं तो इसको प्रॉपर धूप दीजिए और इसको धूप में ही रखें, क्योंकि डायरेक्ट धूप में ही रहेगा तो ये बहुत ज़्यादा आपको फूल देगी। दूसरा दोस्तों कि ऐसे जैसे यहाँ पर देख रहे हैं कि दो वैरायटी है, तो एक इस तरह से है, एक गोल की तरह है। तो यहाँ पर दो वैरायटी मैं लगाई हूँ और ये मैं दोनों में ही बहुत अच्छा अच्छा इसमें फूल आती है और बहुत इसमें ग्रोथ भी रहती है। लेकिन दोस्तों इसको सबसे पहला बात होती है कि जैसे ही आपको आया फरवरी वैसे ही इसमें ब्रांच को कट करना पड़ता है। मैं यहाँ ब्रांच को काट रही हूँ दोस्तों, बहुत हाइट हाइट हो गया है, इसको मैं कट कर कर हटा रही हूँ। हटाने से क्या होगा कि इसमें न्यू न्यू ग्रोथ आएगी और बहुत ज़्यादा इसमें फूल भी आएगी। तो ज़्यादा फूल लेना है तो इस ब्रांच को लंबा लंबा पर ही ये फूल बहुत ज़्यादा आता है। आप देखिएगा कि जितना पतला टहनी इसको होगा उतना ही पर इस पर फूल आता है। तो आप इतना लंबा लंबा ब्रांच हो जाए तो उसको भी काट दिया कीजिए, काटिएगा तभी ये आराम से आपका फूल भी बनाते रहेगी। ज़्यादा ग्रोथ आएगा तो ज़्यादा फूल आएगा। तीसरा हो गया कि आपको अगर लगे कि लंबा ब्रांच है, इसका पत्ती बहुत टहनी बहुत दूर दूर तक फैला हुआ है, ज़्यादा दूर पर इसका पत्ती आ रहा है, तो समझ लीजिए कि इसमें न्यूट्रिशन की कमी हो गया है। ऐसा होने पर, न्यूट्रिशन की कमी होने पर ही ऐसा होता है कि दूर तक इसका ब्रांच भागने लगता है। तो न्यूट्रिशन की जब कमी हो जाती है तो इसमें भरपूर मात्रा में इसको न्यूट्रिशन दिया कीजिए। तो दोस्तों जैसे इसको न्यूट्रिशन भी चाहिए तो अच्छा न्यूट्रिशन चाहिए। जब एक बार महीना में आप देना है तो इसको अच्छा से न्यूट्रिशन दीजिए, क्योंकि जैसे देखिए आप एक महीना पे इसको जब लगा रहे हैं, नर्सरी से लाते हैं, तो उस समय तो आपको वर्मी कंपोस्ट और गोबर की खाद चाहिए, लेकिन जब इसका लगने के बाद जब फ्लावरिंग होता है तो उस समय भी इसको क्या-क्या चाहिए उसके बारे में भी मैं बताऊंगी। तो फूल नहीं आने के कारण इसमें जैसे न्यूट्रिशन की कमी हो जाता है, तो इसमें देखिए चाहे तो आप बोन मिल डालिए और नहीं आप उससे नहीं है तो उसके जगह पर आप डीएपी डालिए। बोन मिल होता है कि धीरे धीरे स्लो काम करता है लेकिन अच्छा काम करता है, लेकिन बहुत सारे लोग होते हैं कि बोन मिल नहीं डालना चाहते हैं, तो उसके जगह पर नाइट्रोजन रिच आप डालिए, कि जिसे नाइट्रोजन फास्फोरस बोन मिल में दोनों रहता है, डीएपी में रहता है, तो डीएपी में नाइट्रोजन और इसमें फास्फोरस दोनों मिला हुआ रहता है, तो इसको डालने से आपको बहुत अच्छा इसमें रिजल्ट मिलेगा। आपको फिर क्या करना है कि इसमें फिर थोड़ा सा इसमें मैग्नीशियम भी, मैग्नीशियम सल्फेट डालना पड़ता है। जैसे मैग्नीशियम सल्फेट के एक सब साल को मैग्नीशियम सल्फेट भी कहते हैं, तो उसको भी आप डाल सकते हैं। तो दोस्तों जैसे देखिए अगर आपका प्लांट बहुत बड़ा है, ज़्यादा दिन का है, तो आप क्या करें कि उसको थोड़ा-थोड़ा रूट को काटिए और काटने के बाद आप जैसे इसको दूसरा मिट्टी डालकर इसको बिठा दीजिए, क्योंकि ज़्यादा दिन का भी मिट्टी होने से फ्लावरिंग नहीं होती है। जैसे मिट्टी का सारा न्यूट्रिशन जो होता है पौधा ले लेता है, तो वो मिट्टी भी फिर उसको चार्ज करना पड़ता है। तो चार्ज आप कैसे करेंगे कि इसको आप क्या करें कि मिट्टी को गुड़ाई करें और गुड़ाई करने के बाद पूरी अच्छी तरह से मिट्टी को आप निकाल दें। निकालने से नहीं तो आपको ज़्यादा अगर रूट भर गया है तो आप इसमें क्या करें कि इसको फिर अगला अलग से गमला में से निकाल कर रूट काट कर और अलग से मिट्टी देकर भी बैठा दे, तो आपका ये आराम से दो साल तीन साल तक फूल देते रहेगी।
फिर अगर आपको नहीं भी निकालनी है तो आप इसको गमला में ही गुड़ाई करें। गुड़ाई करने के बाद आप हल्की हल्की ब्रांच को काटें और काटने के बाद इसमें बहुत अच्छी तरह से आपको फ्लावरिंग चाहिए तो ज़्यादा घनत्व बोनसाई जैसा बना लें। बनाने के बाद आप इसमें न्यूट्रिशन डाल दें तो भी आपको आराम से ये बहुत अच्छी अच्छी फूल देते ही रहेगी। इसमें फ्लावर न खिलने का ये भी कारण होता है दोस्तों कि अगर आपको इसमें मैग्नीशियम की भी कमी हो जाती है, चाहे आयरन की भी कमी हो जाती है, तो वो भी इसमें दिक्कत करता है। तो गमला में आपको सीमित होता है, इसलिए इसको बहुत चीज़ के कमी हो जाती है। अगर ज़मीन में रहेगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होती है, ज़मीन में आप कैसे भी रखेंगे तो ये चलते ही रहता है। तो इसको क्या करना है दोस्तों कि गमला में है तो सीमित मिट्टी को भी आपको चेंज करना पड़ता है, समय समय पर इसको निकाल कर चेंज करते रहिए। फिर यहाँ पर क्या करना है कि देखिए थोड़ा सा इसको कट करिए। कट करने के बाद जहाँ पर आप कट कर रहे हैं उस वहाँ पर हल्दी लगा दें। तो मैं यहाँ पर हल्दी लगा रही हूँ, मैं ब्रांच को काट दी हूँ। काटने के बाद इसमें हल्दी लगा रही हूँ ताकि इन्फेक्शन ना हो और मेरा प्लांट अच्छी तरह से इसमें ग्रोथ बना दे और बहुत ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग के भी होने लगे। तो इसलिए हल्दी लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। फिर यहाँ पर थोड़ा सा मैं देखिए कि गुड़ाई करने के बाद इसमें हल्की हल्की इसमें क्या करती हूँ कि मिट्टी को निकाल दूँगी, क्या क्योंकि नहीं निकालने पर भी दिक्कत होता है दोस्तों, ज़्यादा रूट हो जाती है तो भी दिक्कत होता है। तो मैं थोड़ा थोड़ा मिट्टी को भी निकाल कर हटा दूँगी, फिर इसमें नया मिट्टी भी भर दूँगी। तो दोस्तों गमला में जो सीमित होता है इसके कारण इसे कुछ न कुछ करना ही पड़ता है। तो अगर आपको ज़्यादा, जैसे देखिए मेरा ब्रांच कितना बड़ा है और कितना हेल्दी है, तो ये बहुत अच्छा फ्लावरिंग देता है, बहुत अच्छा इसमें ग्रोथ भी होता है। दोस्तों बोगनवेलिया एक अपने आप में बहुत ज़्यादा खूबसूरत प्लांट होती है। इसे घर में लगा दे तो आप रेलिंग के नीचे लगा दे या आपको जहाँ भी इसको रखना चाहेंगे आपको बहुत अच्छा ये देखने में भी खूबसूरत लगता है और ये बहुत ज़्यादा आपको फूल भी देती है। तो यहाँ जितना एक्स्ट्रा रूट होगा वो कट जाएगा तो और भी इसमें ज़्यादा न्यू न्यू ब्रांच आएगी। न्यू रूट बनेगा तो ऊपर की ओर भी भागेगा तो न्यू इसमें ब्रांच भी आती है। तो दोस्तों मैं बहुत ज़्यादा ये प्लांट को ज़्यादा केयर नहीं करती हूँ, महीना में एक बार गुड़ाई ज़रूर कर देती हूँ। तो आप महीना में नहीं तो आप डेढ़ महीना पर कर सकते हैं, दो महीना पर कर सकते हैं, क्योंकि अगर पूरी तरह से चार इंच एक बार कर देंगे तो आप दो महीना के लिए निश्चिंत भी हो जाते हैं। तो इस तरह से देखिए कि बहुत अच्छा तरह से इसको निकाल दी हूँ और निकालने के बाद गुड़ाई करके थोड़ा सा आप इसमें कुछ न्यूट्रिशन दीजिए। तो जो इसको देखिए कि मेरा कमी कहाँ पर है, क्यों फ्लावरिंग नहीं हो रही है, क्या चीज़ इसे चाहिए। तो समर का प्लांट के जैसे आपको बहुत ज़्यादा होगा तो इसमें पोटास बहुत काम करता है, तो इसको पोटेशियम बहुत ज़रूरी चाहिए। पोटेशियम देने से क्या होता है कि आपको रेड स्टोन जो होता है इसको देने से आपको बहुत ज़्यादा ग्रोथ आएगी, विकास आएगी इसमें बहुत ज़्यादा। जैसे आपके पास पोटास नहीं है तो आप इसमें केला के छिलका के भी डाल सकते हैं, क्योंकि उससे भी बहुत ज़्यादा आपको मिलेगा और बहुत ज़्यादा अच्छा भी होता है। तो आप इस चीज़ को करें कि पोटास नहीं है तो आप इसमें केला के छिलका को भी आप सुखाकर चाहे पीसकर डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ थोड़ी सी हल्दी डालूंगी, क्योंकि हल्दी एंटीबायोटिक होती है। क्योंकि हल्दी से क्या होता है कि आपको बहुत ज़्यादा इसमें अगर कीड़ा मकोड़ा भी लगा रहता है या रूट कट गया है तो उससे भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। इसके लिए इसमें थोड़ा सा मिलाने के बाद मैं हल्दी के पानी डालूंगी और ऊपर की ओर मैं हल्दी लगा दी हूँ। तो मिट्टी को फील करने के बाद इसमें ऊपर से पानी देना ज़रूरी होता है। तो आप इस तरह से ही फील कर दें और इस तरह से ऐसे भी आप हल्दी डाल सकते हैं, कभी भी डाल सकते हैं, क्योंकि हल्दी डालने से कोई दिक्कत नहीं होती है। तो दोस्तों इस तरह से करने के बाद पूरी पानी देने के बाद आपको इसको एक दो महीने एक महीना के लिए बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए और भर बरसात भर गर्मी आपको फूल देते ही रहेगा। बस हल्का फुल्का आपको केयरिंग बस करना है और ये निश्चिंत होकर अपना काम करते रहेगा। तो ये थी कुछ शेयरिंग दोस्तों जो मैं अपने बगीचे को बोगनवेलिया को आपको दिखाई। और बहुत अच्छा से मेरा बोगनवेलिया फ्लावरिंग भी कर रहा है या कोई भी पौधा मेरा बहुत अच्छा से चलता है। अगर कोई दिक्कत हो, कोई प्लांट के बारे में आपको सुझाव चाहिए तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करें, कमेंट द्वारा ज़रूर बात करें, तो मैं ज़रूर बताऊंगी कि इसमें क्या करनी है क्या नहीं है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा।